आज की तारिक में रेमडेस्वीर इंजेक्शन के बारे में चल रहा है ब्लैक भी हो रही है शॉर्टेज भी हो गई है पर आज तक के साइंस के किसी भी स्टडी के अंदर रेमडेस्वीर से जान बसते नहीं देखा गया है फिर यह क्यों भी करी है और क्यों दी जा रही है और क्यों अप्रूव उई एक तरू क्योंकि हमारे पास स्टार्टिंग में इसके लावा जादा कोई दवाई नहीं थी अगर आप data में जाए तो सचा यह है कि दुनिया में आज तक सिर्फ दो दवाईया बनी है जो कोर्णा में लोगों की जान बचाती है जिसमें सबसे पहली दवाई का नाम है steroid का injection यह steroid का injection जिसकी study UK में हुई थी इसको कहते हैं dexamethasone यह ना तो black हुआ ना लोग इसके पीछे भागे क्यों नहीं भागे क्योंकि अगर आप इसकी MRP देखिए यह 10 रुपे है dexamethasone के उपर UK ने study निकाली है और पूरे world में यह steroid दिया जाता है यह injection रेमडेश्वीर से ज़्यादा जान बचा रहा है और यह मैं on record बोल रहा हूं रेमडेश्वीर से ज़्यादा अफेक्टिव यह injection है पर यह सब medical guidance के अंडर ही दिया जाता है इसलिए रेमडेश्वीर के पीछे भागना छोड़िये जो अवेलेबल है जिससे हम अपने लोगों की जान बचा सकते हैं जो हमारे पास इंडिया में सस्ता अवेलेबल है आप उसके साथ जाएगे तो बाकी दवाईयों का क्या हुआ बाकी द इंफेक्शन में कलॉट्स बनने का खत्रा रहता है इसलिए उनको ब्लड थिनर का इंजेक्शन एक लेक्सेन या जो लोग घर चले जाते हैं डॉक्टर सुनको ब्लड थिनर की टैबलेट दे देते हैं यह ब्लड थिनर की टैबलेट 20-21 दिन तक दी जाती हैं और यह नॉर्मल है वो लोग नॉर्मल खाना या सिम्टमेटिक ट्रीक्मेंट से ही ठीक हो जा रहे हैं स्टिरोइड की जरूरत सिर्फ सेकिंड वीक में पढ़ रही है एक और चीज याद रखिए कि कोरोना की उमर सिर्फ 14 दिन ही है अगर आप 14 दिन जी गए तो आप कोरोना से जी दें और जो अवेलेबल संसादर हैं आज हमारे पास उसको यूज करें तो हम सब जादा से जादा लोगों की जान बचा पाएंगे हैं मैं संजीव कुमार संचैंग होस्पिटल हाइदराबाद से बोल रहा हूं